आज का हमारा विषय है देवनागरी लिपि एवं वर्तनी का मानक रूप। विचार विनिमय को स्थायित्व प्रदान करने के लिए तथा दूरस्थ लोगों तक अपनी बात लिखित रूप में पहुंचाने के लिए ध्वनियों को चिन्हों में बदला जाता है। इन्हीं ध्वनि चिन्हों को ही लिपि कहते हैं। दूसरे शब्दों में जिस रूप में वर्ण लिखे जाते हैं उसे लिपि कहते हैं। भिन्न भिन्न देशों की भाषा तथा लिपि भिन्न भिन्न होती है। देवनागरी लिपि का प्रत्येक लिपि चिन्ह अक्षर है। अंग्रेजी शब्दावली में अक्षर के लिए सिलेबिल शब्द का प्रयोग होता है, इसलिए देवनागरी लिपि सिलेबिक कही जाती है। हिंदी भाषा में अक्षरात्मक लिपि का ही प्रयोग किया जाता है। भारतीय संविधान की राजभाषा हिंदी की लिपि देवनागरी है। देवनागरी का विकास भारत की प्राचीनतम लिपि ब्राह्मी से हुआ है। ब्राह्मी में एक उच्चारण के लिए एक अक्षर चिन्ह का सिद्धांत मान्य है। आर्यों के मतानुसार इस लिपि के निर्माता स्वयं ब्रह्मा थे। इसका प्रचलन वेद काल में था। देवनागरी का वर्तमान स्वरूप शताब्दियों के प्रयोगों पर आधारित क्रमिक विकास का परिणाम है। विद्वानों के अनुसार इसकी लोकप्रियता आठवीं सदी से लगातार बनी हुई है। तब से इस लिपि में निरंतर विकास व परिवर्तन होता रहा। श्री बाबूराम सक्सेना के अनुसार दसवीं शती तक इस लिपि में अ, आ, घ, प, म, य, श, स, व आदि को दो भागों में बांटकर लिखने का रिवाज था। ग्यारहवीं शती में ये दो भाग मिलकर एक शिरोरेखा बन गए और प्रत्येक अक्षर का सिर उतना लंबा रहता था जितनी की अक्षर की चौड़ाई। इस समय की नागरी लिपि वर्तमान देवनागरी से मिलती जुलती है। बारहवीं शती से इस लिपि में स्थिरता आई। भारत के साथ साथ आज यह नेपाल की भी राजलिपि है। उत्तरी भारत की एकमात्र प्रभावशाली लिपि होने के साथ साथ मराठी व गुजराती की भी यही लिपि है। इसके नामकरण के बारे में विद्वानों में मतभेद हैं। इसके नामकरण के संबंध में कुछ पूर्वानुमान लगाए गए हैं जो इस प्रकार हैं। गुजरात के नागर ब्राह्मणों द्वारा प्रयुक्त होने के कारण इसे नागरी लिपि कहा गया। नागर अपभ्रंश से बाबूराम सक्सेना के अनुसार इसका प्रयोग सबसे पहले दक्षिण भारत में मिलता है, जहां इसे नंदी नागरी कहते हैं। श्री राम शास्त्री ने अपने लेख में इसके नाम के बारे में तर्क देते हुए लिखा है कि देवताओं की मूर्तियां बनने से पूर्व उनकी उपासना सांकेतिक चिन्हों के द्वारा होती थी, जो त्रिकोण तथा चक्रों से बने मंत्र के, जो देवनगर कहलाता था, के मध्य में लिखे जाते थे।
देवनगर के मध्य में लिखे जाने वाले अनेक प्रकार के सांकेतिक चिन्ह समय बीतने के साथ उन नामों के पहले अक्षर माने जाने लगे और देवनगर के मध्य उनका स्थान होने के कारण इसका नाम देवनागरी पड़ा इत्यादि। भारतीय ध्वनि प्रणाली का उचित प्रतिबिंबन देवनागरी में ही संभव है, क्योंकि इसकी वर्णमाला व्यापक है। अक्षरों की क्रम व्यवस्था वैज्ञानिक है, स्वर और व्यंजन के मध्य स्पष्टता है। विभिन्न ध्वनियों को अंकित करने के लिए संयुक्त वर्णों का प्रावधान है तथा मिश्रित ध्वनियों का स्पष्ट व सरल प्रत्यक्षीकरण है। इसलिए देवनागरी लिपि विश्व में सर्वाधिक सुडौल, प्रामाणिक, सुंदर व पूर्ण वर्णमाला है। परिपूर्णता के गुण के कारण ही सन उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से सेना के जवानों की शैक्षणिक परीक्षा इस लिपि के माध्यम से ली जाने लगी। संक्षेप में इस लिपि की मुख्य विशेषताएं इस प्रकार हैं। देवनागरी लिपि में चिन्ह अक्षरों में व्यक्त किए जाते हैं। यह एक व्यवस्थित लिपि है जिसमें वर्ण अंकन ध्वनि अनुसार होता है। ध्वनियों का क्रम वैज्ञानिक है। स्पर्श ध्वनियां कंठ से आरंभ होकर होंठ तक आती हैं। प्रत्येक वर्ग में अल्प प्राण ध्वनि के बाद महाप्राण ध्वनि आती है। प्रत्येक वर्ग की नासिक्य ध्वनियां अंत में दी गई हैं। छपाई लिखाई का एक ही रूप है। स्वरों में ह्रस्व और दीर्घ का भेद है और स्वरों की मात्राएं निश्चित हैं। प्रत्येक ध्वनि के लिए अलग लिपि चिन्ह है। एक ध्वनि के लिए एक ही लिपि चिन्ह है। एक लिपि चिन्ह से एक ही ध्वनि होती है। उच्चारण और प्रयोग में समानता है। केवल उच्चरित ध्वनियों के लिए ही लिपि चिन्ह है। इस लिपि में संसार की लगभग सभी भाषाओं की ध्वनियों को लिपिबद्ध करने की क्षमता है। आइए अब देखें देवनागरी लिपि की वर्णमाला। वर्ण अखंड मूल ध्वनि का नाम है। वह किसी शब्द का वह खंड है जिसे और खंडित या विभाजित नहीं किया जा सकता। प्रत्येक वर्ण की ध्वनि अपना एक विशेष आकार रखती है। इसी आकार को वर्ण कहते हैं। प्रत्येक लिपि में कई वर्ण होते हैं। देवनागरी लिपि की वर्णमाला में बावन वर्ण हैं जो इस प्रकार हैं। स्वर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। अब व्यंजन देखें। क वर्ग क, ख, ग, घ, ङ। च वर्ग च, छ, ज, झ, ञ। ट वर्ग ट, ठ, ड, ढ, ण। त वर्ग त, थ, द, ध, न। प वर्ग प, फ, ब, भ, म। अंतस्थ व्यंजन य, र, ल, व। ऊष्म व्यंजन श, श, स, ह। संयुक्त व्यंजन क्ष, त्र, ज्ञ।
और श्र, द्विगुण व्यंजन ड़, ढ़। अनुस्वार। अनुस्वार अर्थात किसी भी अक्षर के ऊपर बिंदी लगाना अनुस्वार कहलाता है। विसर्ग अर्थात किसी भी अक्षर के आगे दो बिंदी एक के नीचे एक लगाना विसर्ग कहलाता है। और अनुनासिक अर्थात किसी भी अक्षर के ऊपर चंद्र और बिंदु लगाना अनुनासिक चिन्ह कहलाता है। स्वर। वे वर्ण जिनके उच्चारण के लिए किसी दूसरे वर्ण की सहायता की आवश्यकता नहीं रहती, वे स्वर कहलाते हैं। हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या ग्यारह है। इनमें अ, इ, उ, ऋ ह्रस्व स्वर हैं, आ, ई, उ व उ दीर्घ स्वर हैं। आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ व औ के उच्चारण में अ से दुगना समय लगने के कारण इन्हें द्विमात्रिक तथा अस्वर एकमात्रिक स्वर कहलाता है। इसके अतिरिक्त स्वर का एक और भेद होता है जिसे प्लुत या त्रिमात्रिक स्वर कहते हैं। इनके उच्चारण में तीन गुना समय लगता है। व्यंजन। जिन वर्णों का उच्चारण स्वरों की सहायता के बिना नहीं हो पाता, वे व्यंजन वर्ण के अंतर्गत आते हैं। वर्णमाला से स्वरों को निकाल देने के बाद बाकी बचे हुए वर्ण व्यंजन कहलाते हैं। इनमें क वर्ग से लेकर प वर्ग तक के व्यंजन स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। य, र, ल, व अंतस्थ व्यंजन है। श श, स, ह ऊष्म व्यंजन है एवं क्ष, त्र, ज्ञ और श्र संयुक्त व्यंजन है। ये तीनों क्रमशः क धन श बराबर क्ष, त धन र बराबरी पर त्र तथा ज धन य बराबरी पर ज्ञ और श धन र बराबर बराबरी पर व्यंजन वर्णों के संयोग से बनते हैं। इनके अतिरिक्त अनुस्वर, चंद्रबिंदु अर्थात अनुनासिक तथा विसर्ग भी व्यंजनों के अंतर्गत समझे जाते हैं, क्योंकि उनका उच्चारण स्वरों की सहायता के बिना नहीं हो सकता। व्यंजन दो तरह से लिखे जाते हैं, खड़ी पाई के साथ और बिना खड़ी पाई के। ड, छ, ट, ढ, ड, ढ, द, र बिना खड़ी पाई के व्यंजन हैं और इनको छोड़कर शेष व्यंजन खड़ी पाई के सहित लिखे जाते हैं। हिंदी के सारे वर्णों के सिरे पर एक आड़ी रेखा रहती है, जो ध, भ में दो सिरों के बीच में कुछ तोड़ दी जाती है। मात्रा। व्यंजनों में भिन्न भिन्न उच्चारण करते समय उनके साथ स्वर जुड़ते हैं। उस समय स्वर के बदले हुए रूप को मात्रा कहते हैं, जैसे ई की मात्रा यानी कि अक्षर के पहले लगाई जाती है, र में उ या ऊ की मात्रा अन्य स्वरों से अलग लिखी जाती है, जैसे र में छोटे ऊ की मात्रा लगाने से रू, वो बड़े ऊ की मात्रा लगाने से रू उच्चारण होता है। रू की मात्रा व्यंजन में नीचे की ओर जोड़ी जाती है, जैसे कृपा, संस्कृत आदि। समय की परिवर्तनशीलता के साथ हिंदी का की देवनागरी लिपि का उपयोग बोलने की सुविधा के साथ साथ मुद्रण, टंकन, शीघ्र लेखन, ध्वनि प्रसारण और ध्वनि संचरण में भी हो रहा है। वैज्ञानिक प्रगति के अनुरूप उसके स्वरूप में परिवर्तन होते गए। राजभाषा की लिपि होने के कारण इसके मानकीकरण की आवश्यकता उपस्थित हुई। राष्ट्र के विकास में हिंदी भाषा की अनिवार्यता को दृष्टिपथ में रखते हुए शासन ने देवनागरी लिपि के मानकीकरण की आवश्यकता पर बल दिया। इस हेतु भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने 1961 में एक विशेष समिति का गठन किया। इसकी सिफारिशों के अनुरूप 1967 में देवनागरी लिपि का मानकीकरण किया गया। वर्तनी का मानक रूप। राजभाषा हिंदी पर विभिन्न भाषाओं का प्रभाव पड़ा है, इसलिए उसके उच्चारण और लेखन में विभिन्नता आई है। वर्तनी की अनेक समस्याओं ने एक रूपता की समस्या खड़ी कर दी है। प्रमुख रूप से संस्कृत के शब्दों अनुस्वार, चंद्रबिंदु, पंचम अक्षर, क्रिया रूप, संयुक्त व्यंजन, संज्ञा रूपों, आधार र, विसर्ग और विदेशी ध्वनियों के लेखन में विभिन्नता से समस्या उत्पन्न हो जाती है। पहले देखें संस्कृत के तत्सम शब्दों की मानक वर्तनी। कुछ तत्सम शब्दों के अंत में अकार का उच्चारण नहीं होता, जैसे अद्भुत, शाश्वत, भगवान आदि। पहले ये हिंदी में उसी तरह लिखे जाते थे, परंतु अब इन शब्दों में हलंत नहीं लगाया जाकर इसे अद्भुत, शाश्वत, भगवान की तरह लिखना मानक माना जाता है। इसी तरह विमर्श, विमर्श, वेश, वेश, कोश, कोश में विमर्श की जगह विमर्श यानी श मूर्धन्य व वेश की जगह वेश का श मूर्धन्य अधिक प्रयोग में लाए जाने के कारण मानक माना जाता है। वहीं कोश शब्दों के संग्रह के अर्थ में तथा मूर्धन्य कोश धन संग्रह के अर्थ में अधिक प्रयुक्त होकर दोनों मानक बन गए हैं। ठंड, ठंड, पृष्ठ, पृष्ठ, कनिष्ठ, कनिष्ठ, घनिष्ठ, घनिष्ठ, उद्देश्य, उद्देश्य, संगृहित, संग्रहित आदि शब्दों में से क्रमशः ठंड, पृष्ठ, कनिष्ठ, घनिष्ठ, उद्देश्य व संग्रहित को मानक माना गया है।
अनुस्वार के प्रयोग से संबंधित मानक वर्तनी हिंदी में अनुस्वार, चंद्रबिंदु और पंचम अक्षर के प्रयोग में विभिन्नता आने के कारण प्रयोग करते समय उलझन खड़ी हो जाती है। इन तीनों स्थानों पर व्यावहारिक कठिनाई को दूर करने के लिए तथा टंकन मुद्रण की सुविधा को बनाए रखने के लिए अनुस्वार का प्रयोग कुछ स्थितियों में मानक माना गया है। जैसे क वर्ग से प वर्ग तक के पंचमाक्षरों यानी ङ, य, ण, न तथा म के लिए अनुस्वार का प्रयोग मानक मान लिया गया है, जो ङ व य के लिए बिना किसी समस्या के प्रयुक्त होता है। परंतु ण, न व म में से कुछ शब्दों में अनुस्वार की जगह पंचम अक्षर का प्रयोग ही मानक है। उदाहरण के लिए पुण्य की जगह पुण्य या कन्या की जगह कैया या क्षम्य की जगह क्षय्य मानक नहीं है। यहाँ पुण्य, कन्या तथा क्षम्य ही मानक है। इसके अतिरिक्त जहाँ दोहरे न या म की ध्वनि है, वहाँ भी अनुस्वार का प्रयोग मानक नहीं है। यथा उन्नत सही है, उन्नत नहीं, सम्मान सही है, सम्मान नहीं, सम्मति, सन्मति में दोनों शब्दों के अलग अलग अर्थ होने से यहाँ पंचमाक्षर का प्रयोग ही मानक माना जाता है। चंद्रबिंदु का मानक प्रयोग। अनुस्वार और चंद्रबिंदु में अंतर है, इसलिए इन दोनों का प्रयोग अलग अलग होना चाहिए। संस्कृत में अनुस्वार अधिक चलता है, चंद्रबिंदु का प्रयोग वहाँ न के बराबर है। हिंदी में चंद्रबिंदु अत्यंत लोकप्रिय व प्रचलित है। संस्कृत के आंत्र के लिए आंत, दंत के लिए दांत, पंच के लिए पांच, चंद्र के लिए चांद, अंगुली के लिए अंगुली या उंगली, अंगुष्ठ के लिए अंगूठा मानक है। साथ ही हंस और हंस, कंस और कंस के अर्थों में भिन्नता के कारण अनुस्वार और चंद्रबिंदु दोनों का अलग अलग अर्थ के लिए प्रयोग मानक है। कई बहुवचनों में भी चंद्रबिंदु का प्रयोग अनुस्वार की अपेक्षा अधिक मानक है, जैसे लड़कियां, खिड़कियां, बहुएं आदि शब्दों में। क्रिया रूपों की मानक वर्तनी। आदर सूचक व सामान्य भूतकाल की क्रियाओं में ए व ये का प्रयोग जैसे दीजिए, लिखिए, आइए मानक है। व गए, आए आदि के स्थान पर गए, आए तथा लिए और लिए दोनों मानक है। हुए और हुए में हुए मानक है। स्थायी सही है, स्थायी नहीं। इसी तरह उत्तरदायी सही है, उत्तरदायी नहीं।
संयुक्त व्यंजनों का मानकीकृत रूप। संयुक्त व्यंजन दो प्रकार के होते हैं, खड़ी पाई रहित व खड़ी पाई सहित। खड़ी पाई रहित व्यंजन वर्ण जैसे छ, ट, ठ, ड, ढ, द, ह के संयुक्त संयुक्ताक्षर हल चिन्ह लगाकर ही लिखा जाता है। केंद्रीय हिंदी निदेशालय की विशेषज्ञ समिति ने इसे ही मानक बताया है। उदाहरण के लिए विद्या में द आधा उसमें हलंत, चिन्ह में ह आधा उसमें हलंत हलंत लगा करके, लट्टू में ट में हलंत लगा करके, हड्डी में पहले ड में हलंत लगाकर आदि। छुट्टी, मुट्ठी के बहुवचन दो तरह से लिखे जाते हैं, जिसमें ट हलंत के पीछे से मात्रा लगाई जाती है, फिर ट पूरा लिख करके यहाँ लिखा जाता है, या फिर ट हलंत लगा करके दूसरे ट जो पूरा ट है उसके पीछे मात्रा लगाकर छुट्टियां लिखा जाता है। इसी तरह से मुट्ठियां या मुट्ठियां इनमें से केंद्रीय हिंदी निदेशालय की विशेषज्ञ समिति ने ट में हलंत लगा करके फिर पूरे ट के पीछे छोटी ई की मात्रा व या वो मुट्ठियों में भी इसी तरह से मानक माना गया है। इसी तरह द्वितीय, उद्धार तथा बुद्धिमान इन तीनों में त में व आधा नहीं मानक माना गया है, उद्धार में ध आधा मानक नहीं है तथा बुद्धिमान के द में ध आधा मानक नहीं है। इसको भी अमानक मानकर इनकी जगह पूरा द लिखकर उसमें हलंत लगाकर द्वितीय, पूरा द लगाकर उसमें हलंत लगाकर उद्धार तथा पूरा द लगा लिखकर उसमें हलंत लगाकर बुद्धिमान को ही मानक माना है। संज्ञा विशेषण रूपों की मानक वर्तनी। संज्ञा में इकारांत व ईकारांत शब्दों के अंत में यह का प्रयोग अनिवार्य है तथा इसे ही मानक कहा जाता है, जैसे मुनियों, लड़कियों आदि। एकत्र के स्थान पर एकत्रित, सशंक से के स्थान पर सशंकित मानक है, परंतु लावण्यता, सौंदर्यता, संन्यासी अमानक है। इनकी जगह लावण्य, सौंदर्य व संन्यासी ही मानक है। संस्कृत के कई इकारांत हिंदी में ईकारांत होकर मानक हो गए हैं, जैसे दीपावली दीपावली हो गया है, परिपाटी परिपाटी हो गया है, सूची सूची हो गया है इत्यादि।
देवनागरी लिपि में आधे र के दो रूप प्रचलित हैं, जिन्हें क्रमशः रेफ व रकार कहा जाता है। रेफ अक्षर के ऊपर लगाया जाता है व रकार अक्षर के नीचे लगाया जाता है। उसका एक रूप पहले कोणवत था, जो अब गोल हो गया है। संस्कृत शब्दों में रेफ का प्रयोग मानक है, जैसे वर्ष, धर्म, कर्म, पर्वत, दर्शन आदि। इसके अतिरिक्त उच्चारण के आधार पर यह सुनिश्चित किया गया है कि कहाँ रेफ लगाया जाए और कहाँ पूरा र लिखा जाए। र की ध्वनि दीर्घ सुनाई देने पर रेफ मानक है, जैसे गर्दन, शर्म में, और र एक बार वो पूरा सुनाई दे रहा हो तो उसे चरखा, वर्दी, भर्ती, शर्माना की तरह बोलना व लिखना मानक होगा। अंग्रेजी के शब्दों गार्ड, नर्स, फॉर्म आदि में भी रेफ का प्रयोग मानक है। आधा र जब वर्ण के नीचे लगाया जाता है तो उसमें दो रेखाएं होती हैं। खड़ी पाई वाले वर्णों में एक रेखा व्यक्त होती है वह दूसरी खड़ी पाई में मिल जाती है, जैसे क्रम, प्रगति, भ्रमण, ध्रुव आदि में वह बिना खड़ी पाई वाले वर्णों जैसे ड, ट में दोनों रेखाएं व्यक्त होती हैं, जैसे राष्ट्र, ड्रम आदि शब्दों में। रू की मात्रा के रूप में भी इसे र ही समझा व बोला जाता है, परंतु यह दो रूपों में चलता है। बोलने में री उच्चारण में यह व्यंजन की तरह बोला जाता है, जैसे गृह, कृपा, संस्कृत, परंतु लिखित रूप में इसमें रू स्वर की मात्रा ही मानक मानी जाती है। विसर्ग का मानकीकृत प्रयोग। संस्कृत में विसर्ग का प्रयोग अत्यधिक होता है, किंतु हिंदी में विसर्ग केवल उन शब्दों में मान्य है जो संस्कृत के हैं, जैसे पुनः, प्रायः, स्वतः, अंतःकरण आदि। इसके अतिरिक्त विसर्ग का प्रयोग हिंदी में मानक नहीं है, जैसे दुःशासन, दुस्साहस, निसंतान, इनके स्थान पर दुशासन, दुस्साहस व निसंतान मानक रूप हैं। विदेशी शब्दों के लेखन में मानक वर्तनीगत रूप। विदेशी शब्द हिंदी में कैसे लिखे जाएं, इस संबंध में विभिन्न मत हैं। अरबी फारसी के कुछ शब्दों को लिखते समय नुक्ता यानी अक्षर के नीचे बिंदी लगा लगाई जाती है या लगाया जाना चाहिए, यह मत कुछ विद्वानों का है और कुछ का कहना है इसकी आवश्यकता नहीं। क, ख, ग, ज तथा फ ऐसे वर्ण हैं जिनसे बनने वाले अरबी फारसी के शब्दों में नुक्ता लगाने का समर्थन किया जाता है, जैसे कागज़, खत्म आदि। वर्तमान में केवल ज को छोड़कर अन्य वर्णों में नुक्ते का प्रयोग मानकीकृत नहीं माना जाता।
ज में भी नुक्ता उसी स्थिति में लगाया जाता है जहाँ मिलता जुलता शब्द हिंदी है। उदाहरण के लिए राज, राज, जरा, जरा। यहाँ नुक्ता लगाने से ही दोनों शब्दों की अर्थ भिन्नता स्पष्ट होती है। शेष सारे शब्द जो हिंदी शब्दों से मिलते जुलते नहीं हैं, उनमें नुक्ते का प्रयोग अमान्य है। अंग्रेजी शब्दों में प्रमुख रूप से जिस ध्वनि चिन्ह के मानकीकृत रूप के संबंध में मतभेद है, वह चिन्ह चंद्र है। कुछ विद्वानों के मतानुसार इसका प्रयोग अनावश्यक है, परंतु देवनागरी लिपि की वैज्ञानिकता को बनाए रखने के लिए अंग्रेजी शब्दों को लिखते समय चंद्र का प्रयोग मानक माना गया है, जैसे डॉक्टर, कॉपी, ऑफिस आदि। द्विगुण व्यंजन ड़, ढ़ के इस प्रयोग में वर्तनी का मानक रूप। संस्कृत भाषा में ड, ढ है, जिन्हें हिंदी में भी अपनाया है, किंतु हिंदी में भिन्न भिन्न ध्वनि ड़, ढ़ का भी विकास हुआ है। भिन्न ध्वनियाँ होते हुए भी ड, ड़, ढ, ढ़ से इस रूप में जुड़ी हुई हैं कि शब्द के आरंभ में तो ड, ढ ही आएगा, किंतु शब्द के मध्य व अंत में ड़, ड, ढ़ तथा ढ, ढ़ में बदल जाता है, जैसे ढाई, अढ़ाई, ढकना, कढ़ाई, डफ, फड़, डाल, लड़ा आदि। कुछ अपवाद भी हैं, जैसे अनुस्वार और चंद्रबिंदु के बाद ड व ढ का ही प्रयोग होता है, जैसे पंडित, पांडे आदि में। इसके अतिरिक्त उपसर्ग लगाकर बनने वाले शब्दों में भी ड, ढ का ही प्रयोग मानकीकृत, ड, ढ का ही प्रयोग मानकीकृत है, यथा आडंबर, निडर, सुडौल, बेढंगा आदि। संविधान में हिंदी को भारत की राजभाषा का पद मिला है और केंद्रीय सरकार द्वारा परिवर्धित देवनागरी वर्णमाला लेखन के लिए स्वीकृत हुई है। हिंदीतर प्रांतों के कई लोग जब उच्चारण के अनुसार शब्दों को लिखते हैं तब उच्चारण कई बार अशुद्ध हो जाता है, इसलिए इस लिपि में सुधार का कार्य निरंतर चल रहा है। ये सुधार 1909 से लेकर आज तक हो रहे हैं। विभिन्न समितियां गठित हुई और सभी ने इसमें पर्याप्त सुधार के सुझाव दिए हैं। सन 1961 में मुख्यमंत्रियों के सम्मेलन में इस प्रकार के चिन्हों को तैयार करने का सुझाव दिया गया था। इस संबंध में विशेषज्ञों की एक बैठक सन 1967 में हुई। इस बैठक में तत्कालीन शिक्षा मंत्री श्री वी के आर वी राव ने परिवर्धित देवनागरी लिपि का प्रारूप प्रस्तुत किया। इस प्रारूप में स्वीकार किए गए सभी लिपि चिन्ह व्यवहार में प्रयोग नहीं हो रहे हैं, परंतु फिर भी बहुत हद तक वर्तनी का मानक रूप स्थिर हुआ है।
यह भी सत्य है कि किसी भी रूप को अंतिम नहीं माना जा सकता, क्योंकि भाषा प्रयोग में निरंतर नई समस्या, नए प्रश्न व समाधान की संभावना बनी रहती है।